Hello everyone, welcome to in Prabhakar tutorial. So इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ CBSE class tenth social science के सिलेबस में कौन-कौन से Reduced किए गए हैं, कौन-कौन से टर्म्स और चैप्टर्स हटाए गए हैं, उनके बारे में मैं आज इस वीडियो में डिस्कस कर रहा हूँ। इसके पहले वाले वीडियो में मैंने मैथ्स और साइंस का भी सिलेबस दे चुका हूँ कि कौन-कौन से चैप्टर्स और सिलेबस रिडक्शन किया गया था, Reduced किया गया था वहाँ पे। सो, यहाँ पे मैं Social Science की बात कर रहा हूँ। सो, चलो मैं देखता हूँ कौन-कौन से चैप्टर्स Reduced किए गए हैं। सो, फटाफट पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो। सो, बच्चों मैं यहाँ पे CBSE का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करने जा रहा हूँ और ये देखो मैंने पहले से ओपन कर रखा है। यहाँ पे लिखा है central board of secondary education. So मैं आज बात करने वाला हूँ Social Science के सिलेबस की। Class 10th Social Science का कौन-कौन सा सिलेबस जो है वो Reduced किया गया है और कौन-कौन सा सिलेबस रिवाइज किया गया है। इट मीन्स मैं बात करूँगा revise syllabus of SST, it means social of academic year 2020 और 21। सो मैं यहाँ से, अ, रिवाइज Social Science में चला जाता हूँ और देखो मैंने ये डाउनलोड कर रखा है। आप लोग को मैं, अ, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप लोग डाउनलोड भी कर सकते हो। अब देखो मैं बात करता हूँ सीधे class 10th की मैं बात कर रहा हूँ। ये वीडियो class 10th वालों के लिए है क्योंकि इसके बाद मैं एक और वीडियो बनाऊंगा वो class 9th वालों के लिए होगा। सो अभी 10th वाले बच्चों आप लोग सारे बुक्स हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और सिविक्स का निकाल कर बैठो क्योंकि यहाँ पे बात सोशल का है, साइंस और मैथ नहीं है कि टॉपिक्स आएंगे यहाँ पे, यहाँ पे चैप्टर्स ही हटाए गए हैं। तो आप लोग नोट कर लोगे तो ज़्यादा बेटर होगा कि हम चैप्टर को ही नोट कर लिए तो आपको फुल ईयर इसी से पढ़ना है। आप एक बाउंडिंग होना चाहिए ना पढ़ाई के लिए, पढ़ाई के लिए आपको पूरा ईयर पढ़ना है तो बाउंडिंग ज़रूरी है। So bounding it means what, आप क्रिकेट खेल रहे हो, आप बाउंड्री का पता ही नहीं है तो आप कैसे एग्जाम दे सकते हो, राइट ना। सो बच्चों यहाँ पे देखिए कोर्स स्ट्रक्चर class 10 के लिए, आ, वो course structure Indian and the contemporary world 46 periods का, इट मीन्स 20 मार्क्स का ये है। Contemporary India 20 marks and democratic politics 20, understanding economic development 20, it means total 80 marks का पेपर आपका सेम एज यूजुअल होने वाला है। सो मैं बात करता हूँ सीधे कोर्स कंटेंट का और सबसे पहले मैं आप लोग फटाफट एसएसटी का बुक निकालो और एसएसटी इट मीन्स एसएसटी का बुक क्या होता है, हिस्ट्री की बुक निकालिए और वहां पे मार्क करो सिलेबस, जो जो टॉपिक्स हटाए गए हैं और जो टॉपिक आपको इस ईयर पढ़ने हैं। तो सबसे पहला चैप्टर है first chapter the rise of nationalism in Europe. तो मैं आपको बता दूं ये चैप्टर्स उन चैप्टर्स के बारे में यहाँ पे मेंशन कर रखा है जो आपको पढ़नी है। इट मीन्स ये रिवाइज टॉपिक है, सो ये चैप्टर आने वाला है। तो फर्स्ट चैप्टर को आप लोग क्लिक टिक कर लो कि ये चैप्टर जो है 2020 और 21 के एग्जाम्स में आने वाला है। सो फर्स्ट चैप्टर है the rise of nationalism in Europe. Second chapter की मैं बात करूं नेशनलिज्म इन इंडिया, सो ये चैप्टर भी इस ईयर आने वाला है, मतलब इसका रिडक्शन नहीं किया गया है। ये चैप्टर्स आएंगे और जो जो टॉपिक मेंशन कर रखे हैं वो सारे टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाएंगे।
अगर मैं बात करूँ चैप्टर, हाँ तो बच्चों देखो यहाँ पे आप देख सकते हो कि चैप्टर 3 जो है इसमें कुछ इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं। एनी वन ऑफ थीम, आप पहले भी फर्स्ट, uh, प्रीवियस ईयर भी इन दो चैप्टर्स में से कोई एक चैप्टर आते थे, इट मीन्स चैप्टर 3 और 4 में से कोई एक चैप्टर, यहाँ भी कुछ ऐसा ही कह रहा है। Any one of them of the following the theme selected should be assessed in the periodic test. But it means इन दोनों चैप्टर्स में एनी वन ऑफ देम जो है थीम जो है वो सिर्फ पीरियोडिक टेबल के लिए, इट मीन्स पीरियोडिक टेस्ट के लिए है। सो, जो टेस्ट होता है स्कूल टेस्ट, अगर स्कूल ओपन होता है वहाँ पे टेस्ट होता है, सो वहाँ पे चैप्टर नंबर 3 और 4 आएँगे। आ, ये बोर्ड के लिए नहीं है, सो इसको आप लोग कट ही कर लो। चैप्टर 3 और 4 जो है बोर्ड के लिए नहीं है। The making of a global world नहीं आने वाला है बोर्ड के पेपर में, 2021 टेंथ के एग्जाम में ये चैप्टर नहीं आएँगे, ना ही the making of a global world और ना ही द एज ऑफ अ इंडस्ट्रियलाइजेशन। और आप लोग भी यहाँ पे नोटिस जो है, नोट जो है वो देख सकते हो। अब मैं बात करता हूँ चैप्टर नंबर 5 का, तो चैप्टर नंबर 5 तो हटा ही दिया गया है, इट मीन चैप्टर नंबर 5 भी नहीं है। The print culture and, uh, model world जो चैप्टर था वो चैप्टर को भी यहाँ से हटा दिया गया है। ओके बच्चों, सो आप हम लोग कह सकते हैं कि हिस्ट्री में यहाँ पे बस दो ही चैप्टर रखा है, वो है the rise of nationalism in Europe and the nationalism in India. It mean chapter number 1 और चैप्टर नंबर 2, और 3 और 4 जो है वो स्कूल पेपर पीरियोडिक टेस्ट जो होता है उसके लिए है, बोर्ड के लिए नहीं है। सो ये तो बात कर रहे थे हम एसएसटी का, आप लोग मार्किंग कर लो, चैप्टर नंबर 1 और 2 ही आप लोग को पढ़ना है। ओके बच्चों, सो अब मैं चलता हूँ जियोग्राफी की सिलेबस पे। आ जाओ बच्चों, जल्दी जल्दी जियोग्राफी का बुक निकालो और वहाँ पे मार्किंग करो कौन कौन से चैप्टर्स हैं कौन कौन से नहीं है। सो मैं फर्स्ट चैप्टर की बात करूँ रिसोर्स एंड डेवलपमेंट, तो ये चैप्टर आने वाले हैं, इनके सारे टॉपिक्स भी मेंशन कर रखे हैं, ये सारे टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं। इट मीन्स ये चैप्टर आएगा, इसको फटाफट टिक कीजिए, ये चैप्टर आने वाला है। अब मैं चलता हूँ चैप्टर 2 पे। चैप्टर 2, ओ माय गॉड, चैप्टर 2 पूरा का पूरा चैप्टर ही नहीं है, वाओ। चलो ठीक है। So forest and wild life resource जो है चैप्टर्स इस ईयर एग्जाम में नहीं आने वाले हैं, सो इसको आप लोग कट का साइन लगा लो क्योंकि forest and wild life resource जो है वो नहीं आने वाले। आप लोग देखो बुक में सेकंड चैप्टर जो है forest and wild life resource का है, तो ये चैप्टर नहीं आने वाले हैं। थर्ड चैप्टर की मैं बात करूँ वाटर एंड रिसोर्स, तो इसमें भी कुछ नोट दे रखा है, only map items are given in the, हाँ तो चैप्टर नंबर 3 जो है वाटर रिसोर्स ये भी नहीं आने वाला है। कुछ मैप्स वाले जो आइटम्स होते हैं, मैप्स का क्वेश्चन जो आता है इसके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, मैप एक्सट्रीम अलग से दिया होता है, सीबीएसई, अ, निकाला है कौन कौन से मैप्स जो हैं कौन कौन से टॉपिक से रिलेटेड वो आएंगे। सो ये चैप्टर 3 जो है वाटर रिसोर्स ये नहीं आने वाला है। इट मीन्स बोर्ड में इस चैप्टर से कोई भी थ्योरेटिकल क्वेश्चन नहीं पूछेगा, सिर्फ मैप वाले क्वेश्चन होंगे। चैप्टर नंबर 4 की मैं बात करूं तो एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर आने वाला है, इंपॉर्टेंट चैप्टर भी है, सो एग्रीकल्चर आएगा, एग्रीकल्चर आप लोग को पढ़ना है। चैप्टर नंबर 5 की बात करूं तो मिनरल्स है and, uh, minerals and energy resource है ना चैप्टर का नेम। चैप्टर नंबर 4 सॉरी फाइव भी नहीं आने वाला है। इट मीन्स ये चैप्टर भी, क्योंकि यहाँ लिखा है, देखिए नोट में लिखा है there is only map items as given in the map. It means सिर्फ मैप आइटम्स यहाँ से आएंगे और कोई भी थियोरेटिकल क्वेश्चंस जो है यहाँ से नहीं देने वाले हैं। सो आप लोग चैप्टर नंबर फाइव में कट कर लो, चैप्टर नंबर फाइव भी नहीं आने वाले हैं। चैप्टर नंबर सिक्स की बात करूँ तो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री, ये चैप्टर आएगा और सारे टॉपिक्स इसके मेंशन कर रखे हैं, मतलब ये आने वाले हैं। And one last chapter life lines of national economy, तो ये चैप्टर्स भी आ रहा है। तो यहाँ पे मैं बात करूँ जियोग्राफी में, तो जियोग्राफी में टोटल सेवन चैप्टर में आपका बस फोर ही आएगा। इट मीन्स थ्री चैप्टर जो है वो Reduced कर दिया गया है। Chapter number second, chapter number third और एक चैप्टर नंबर मैंने बताया five, forest and wild life resource, water resource और minerals and energy resource. It means resource वाला तीनों चैप्टर कैंसिल हो गया है, Reduced कर दिया गया है। सो बच्चों यहाँ क्लियर है। चलिए अब आप लोग सिविक्स का बुक निकालिए। सिविक्स की मैं बात करूँ तो सिविक्स में देखो पहला चैप्टर पावर शेयरिंग, तो आप लोग देखो सबसे पहला चैप्टर तो वही है पावर शेयरिंग। तो ये चैप्टर्स जो है फुल आने वाले हैं, मतलब यहाँ पे किसी भी तरीके का कोई रिडक्शन नहीं है। सेकंड चैप्टर की मैं बात करूँ तो फेडरलिज्म भी आने वाला है। आ, इस चैप्टर में भी किसी तरीके का कोई डिक्रीजमेंट नहीं किया गया है। It means first chapter second chapter full आने वाला है। Third chapter, oh my god, third fourth fifth, क्या अपॉर्चुनिटी आप लोग को मिला है। चलो चैप्टर नंबर वन और टू के बाद सीधे सिक्स में जाना है हम लोग को। इट मीन्स वन और टू एग्जाम में आएगा, टिक कर लो, और थ्री फोर फाइव तीनों चैप्टर्स को कट कर लीजिए क्योंकि ये तीनों चैप्टर्स नहीं आने वाले हैं। सो, इसके बाद सीधे फेडरलिज्म के बाद सीधे सिक्स है पॉलिटिकल पार्टीज, तो ये चैप्टर आने वाला है। पॉलिटिकल पार्टीज में आप लोग टिक कर लो, ये चैप्टर्स आएंगे। इसके बाद आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी भी आने वाला है और एक chapter number eight, wow chapter number eight भी नहीं है, चैलेंजेस ऑफ डेमोक्रेसी भी यहाँ से हटा दिया गया है। सो, अगर मैं सिविक्स की बात करूँ तो आठ में केवल पाँच सॉरी चार चैप्टर आने वाला है। इट मीन्स फिफ्टी परसेंट चैप्टर जो है वो हटा दिए गए हैं। कौन कौन से चैप्टर नहीं आने वाले हैं? डेमोक्रेसी एंड डाइवर्सिटी, कट का साइन लगा लो आप लोग बुक्स के कंटेंट्स में। Second chapter gender religion and caste, और थर्ड हो गया पॉपुलर स्ट्रगल ऑफ मूवमेंट्स, और एक लास्ट है चैलेंज ऑफ डेमोक्रेसी। सो मैं चलता हूँ इकोनॉमिक्स पे। इकोनॉमिक्स में देखता हूँ क्या आने वाला है। तो इकोनॉमिक्स में जनरली कुछ टॉपिक्स मुझे नहीं लगता है कि वहाँ पे डिक्रीजमेंट किया गया होगा। First chapter development full of chapter है, इट मीन्स ये चैप्टर पूरा पढ़ना है आप लोगों को, पूरा से क्वेश्चंस किया जाएगा। Sectors of the Indian economy ये भी पूरा आने वाला है, यहाँ से भी कोई डिक्रीजमेंट नहीं है। थर्ड चैप्टर की मैं बात करूँ तो money and credit, money and credit से भी सारे के सारे चैप्टर्स आने वाले हैं। एंड फोर्थ चैप्टर की मैं बात करूँ तो ग्लोबलाइजेशन एंड इंडियन इकोनॉमी भी आने वाले हैं। इट मीन्स एक चैप्टर सिर्फ हटाया गया है, जो चैप्टर प्रोजेक्ट वर्क के लिए रखा जाता है। कंज्यूमर राइट, कंज्यूमर राइट जो चैप्टर है उसे यहाँ से हटा दिया गया है और प्रोजेक्ट वर्क तो इस ईयर होंगे नहीं, सो आप लोग इसको काट ही लो तो ज़्यादा बेटर है। कंज्यूमर राइट यहाँ से नहीं आने वाले हैं। सो बच्चों मैंने होल एसएसटी का सिलेबस अभी देखा और हमें क्या-क्या समझ में आया, इसमें बहुत सारे चैप्टर्स जो हैं वो हटा दिए गए हैं। सो मैं चैप्टर का, आ, सिलेबस कंटेंट्स दे चुका हूँ आप लोग को, आप लोग बुक में टिक कर लो कौन कौन से चैप्टर्स हैं और कौन कौन से हटा दिए गए हैं। सो ये एसएसटी का सिलेबस था, मैंने साइंस का भी प्रीवियस वीडियो में दे चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा उसका, आप लोग देख लो वहाँ से, और मैथ का भी देख लो। और बेटर होगा अगर आप लोग बुक में मेंशन कर लो सारे चैप्टर्स को, क्योंकि इसी से आप लोग फुल ईयर पढ़ने वाले हो। पहले ही से प्रॉब्लम है कि स्कूल में पढ़ाई नहीं हो रहे हैं, ऑनलाइन ट्यूटोरियल लेना है आपको, और मैं सारे टॉपिक्स का क्लास भी लूँगा, तो आप लोग मेरे साथ चैनल में बने रहो, जिससे वहाँ पे सारे के सारे टॉपिक्स मैं क्लियर करूँगा, साइंस, मैथ्स और समथिंग जो भी हो। सो आप लोग टिक करो बच्चों। ओके, ये तो क्लास टेंथ वालों के लिए था, अगर क्लास नाइन्थ वाले भी आप लोग देख रहे हो तो कोई बात नहीं, मैं क्लास नाइन्थ का भी वीडियो बनाने जा रहा हूँ। सो नेक्स्ट वीडियो जो होगा वो क्लास नाइन का ही होगा। सो ओके बच्चों, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब जरूर करो, तभी हमारे साथ ना बने, बने रहोगे, और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस करना, तभी आपको नए नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन जो है वो मिलते रहेंगे। So good luck, good day.